नमस्कार, जय हिंद। कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो दोस्तों, सबसे पहले तो आप सभी लोगों को बता दूँ कि जो बंदा इस आशा के साथ मेरे साथ जुड़ा हुआ है कि एस एस सी से रिलेटेड मैं आपको टिप्स एंड ट्रिक्स बताऊंगा, तो यार वो बंदा इस वीडियो को स्किप कर सकता है, ठीक है? बिकॉज यह वीडियो स्पेशली उत्तराखंड पुलिस कांस्टेबल के एग्जाम को डेडिकेटेड है, ठीक है? तो जो बंदा एस एस सी जी डी की तैयारी कर रहा है वो अपनी तैयारी कंटिन्यू रखिए और इस वीडियो को स्किप कर सकता है। तो दोस्तों, सबसे पहले तो मैं बता दूं कि उत्तराखंड पुलिस कांस्टेबल का जिस जिस भाई बहन का 18 तारीख को एग्ज़ाम होने वाला है, यदि आप बिगनर्स हैं, बिगनर्स का मतलब आपने अभी अभी तैयारी शुरू की है, आई I mean mean आपको अभी एक साल या छः महीना हुआ है, तो आपको हाथ जोड़ के कह रहा हूँ कि भाई वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक पूरी देखना। मैं गारंटेड कह रहा हूँ, जो स्ट्रेटजी, जो टिप्स एंड ट्रिक्स मैं आपको इस वीडियो में बता रहा हूँ ना भाइयों, ये चीज़ें बहुत कम बंदे यूट्यूब पर शेयर करते हैं। और यदि आप इन चीज़ों को कंटिन्यू फॉलो करते हो ना तो आपका सिलेक्शन श्योर है, ठीक है। तो दोस्तों, सबसे पहले तो आपको बता दूं कि 18 तारीख को आपका पेपर होने वाला है और यूकेपीएससी ने आज आपके एग्ज़ाम के एडमिट कार्ड आउट कर दिए। आपको पता लग गया होगा कि आपका एग्ज़ाम सेंटर कहाँ कहाँ है, ठीक है। तो सबसे पहले तो सबसे पहले तो आपको कॉन्ग्रेचुलेशंस कि आपको एग्ज़ाम सेंटर का पता लग गया। दोस्तों, ठीक 10 दिनों बाद आपका पेपर होने वाला है। तो सबसे पहले तो आपका वो पीक टाइम टाइम आ गया है जिसमें आप अब आपको अपने साम, दाम, दंड, भेद सारे यूज़ करने हैं। और दोस्तों, इन सभी चीज़ों को यूज़ करने का एक तरीका होता है, एक स्ट्रेटजी होती है, कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स होती है जो मैं आपके साथ साझा कर रहा हूँ। बिकॉज मैंने आपको बोला कि वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक पूरी देखना। मैं ये नहीं कह रहा कि वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना, चैनल को सब्सक्राइब करना या शेयर करना, बिकॉज मुझे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। I am already selected in S S C G D two thousand twenty one exam और मुझे एसएससी के द्वारा मेरी dream job C I S F allot हो रखी है। तो मुझे इससे कोई मतलब नहीं है कि मैं यूट्यूब से पैसा कमाऊंगा और ना ही मुझे इससे कोई मतलब है कि मेरी वीडियो पे लाइक पड़े, कमेंट पड़े, शेयर पड़े, ठीक है। क्योंकि मैं ऑलरेडी सेलेक्टेड हूँ और भारत सरकार हमें इतना अच्छा खासा पैसा दे देगी कि हम एक अच्छा लाइफ स्टाइल जी सकेंगे। तो फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने पहले बोल दिया है कि अब आपका वो टाइम, वो पीक टाइम आ चुका है जब आपको अपना साम, दाम, दंड, भेद सारे यूज करने पेपर को फोड़ने के लिए। तो दोस्तों देखिए, इस टाइम में आपको क्या लग रहा होगा, आपके माइंड में कंफ्यूजन क्रिएट हो रहा होगा चंद वंश का राजा तक आपको याद नहीं रह रहा होगा, मुझे पता है। आप कंफ्यूज हो रहे होंगे, आप बार बार याद कर रहे होंगे कि चंद वंश का राजा सोमचंद है। आप कंफ्यूज हो रहे होंगे कि खगमरा कोट का किला चंपावत में है या अल्मोड़ा में। आप कंफ्यूज हो रहे होंगे कि उत्तराखंड में कितने नगर निगम है, आठ है, नौ है या दस है। आप ऐसी छोटी छोटी चीजें भी याद कर रहे होंगे इस टाइम में, मुझे पता है, क्योंकि ये वो टाइम है जब आपका माइंड स्टेबल नहीं है, आपके अंदर भय है, आपके अंदर डर है कि 18 तारीख को आपका पेपर होने वाला है, आपके पास मात्र पाँच छह दिन बचे हुए हैं। तो इस टाइम में अपने माइंड को कैसे स्टेबल रखना है, कैसे खुद को स्थिर रखना है, वो मैं आपको tips and tricks बता रहा हूं। तो सबसे पहले देखिए दोस्तों, आपका पेपर 18 तारीख से, यानी कि आज से ठीक 10 दिनों बाद, 16 तारीख के बाद आप किताबें बंद कर लोगे। 16 तारीख 17 तारीख को आप अपने एग्जाम को पूरे रिलैक्स मूड में लेके जाओगे, कुछ नहीं पढ़ोगे, पूरा बंद रहोगे। 18 तारीख को आप आराम से एग्जाम दोगे। तो देखिए दोस्तों, आपके पास मोटे मोटे 7 या 8 दिन बचे हुए हैं। अब 8 दिनों में आपको अपना पूरा syllabus completely whole syllabus cover करना है, I mean revise करना है। पढ़ना तो है नहीं, पढ़ना तो आपने जितना पढ़ लिया वो पढ़ लिया, अब आपको रिवीजन करना है। तो कैसे आप 8 दिनों में होल सिलेबस को रिवीजन करोगे, ये मैं आपको statergy बता रहा हूं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको एक चीज बता रहा हूं, अब आप अपने पास एक लिमिटेड, एक इफेक्टिव सिलेबस रखिए। आपने राजेंद्र बलोदी की बुक पढ़ी, आपने बिनसरिया की बुक पढ़ी, आपने अजय रावत की बुक पढ़ी, आपने परीक्षा वाणी की बुक पढ़ी, आपने बी एस नेगी की सिंगल लाइनर पढ़ी, बट अब आपको ये सब चीजें नहीं पढ़नी है। 8 दिन बचे हुए हैं, 8 दिन में आप अपने पास एक इफेक्टिव, एक लिमिटेड सोर्सेस रखिए। तो दोस्तों, सबसे पहले तो मैं आपको बता रहा हूं कि आपको अब अपने एग्जाम को क्रैक करने के लिए अपने पास मात्र 4 किताबें रखनी है। फर्स्ट है परीक्षा वाणी, सेकंड है single liner B S Negi, third है जीके के लिए लूसेंट, और फोर्थ है हिंदी के लिए या तो कोचिंग के नोट्स या फिर मैं आपको कुछ बताने वाला हूं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो आपको क्या करना है, फटाफट से अपने दिन को 4 भागों में डिवाइड कीजिए। एक सुबह, एक दिन में, एक शाम को और एक रात को। 4 किताबों को आपको 4 टाइम में पढ़ना है। एक आप सुबह पढ़ोगे 2 घंटे, दिन में 2 घंटे, शाम को 2 घंटे और रात को 2 घंटे, बस इतना पढ़ो, ज़्यादा पढ़ने की कोशिश मत करो। तो मैंने पहले टिप आपको क्या दे रहा हूं कि आप अपने पास लिमिटेड सोर्स रखो, लिमिटेड किताबें रखो और 4 किताबें रखो। फर्स्ट क्या है परीक्षा वाणी, सेकंड क्या है सिंगल लाइनर की बी एस नेगी, थर्ड क्या है लूसेंट, और फोर्थ क्या है हिंदी के लिए कोई भी एक बुक या फिर आपके कोचिंग के नोट्स। सुबह आप क्या करोगे, परीक्षा वाणी पढ़ोगे। दिन में क्या करोगे, सिंगल लाइनर की बी एस नेगी पढ़ोगे। शाम को क्या करोगे, हिंदी पढ़ोगे, और रात को क्या करोगे, लूसेंट पढ़ोगे। कैसे कैसे पढ़ना वो सब चीज आपको बता रहा हूं। जैसे परीक्षा वाणी आपको पता है कि 2 पार्ट में, फर्स्ट पार्ट क्या है ऑब्जेक्शनल या ऑब्जेक्टिव, और सेकंड पार्ट क्या है थ्योरेटिकल। आपको थ्योरेटिकल पर अब नजर भी नहीं मारनी है, जितना पढ़ रखा है बहुत है। अब आपको क्या करना है, 7 दिनों में या 8 दिनों में, बाय the way परीक्षा वाणी की ऑब्जेक्टिव में 56 पेज है दो टाइप में है ना परीक्षा वाणी, दो भागों में बटी हुई है। फर्स्ट है ऑब्जेक्टिव, सेकंड पार्ट कौन सा है, थ्योरेटिकल। तो आपको मैंने क्या बोला, थ्योरेटिकल पर तो आप नजर ही मत मारो। ऑब्जेक्टिव में बाय the way अगर छप्पन पेज है, सात दिन बचे हुए हैं, तो प्रत्येक पेज सॉरी प्रत्येक दिन आठ आठ पेज पढ़ने हैं, सात अठा या seven into eight equal to fifty six. तो सात दिनों में आपको क्या करना है, प्रत्येक दिन आठ आठ पेज पढ़ने हैं, याद नहीं करने हैं। भाई याद मत करना, याद करने की कोशिश मत करना, जो आज तक याद कर लिया बहुत है। मैंने क्या बोला, होल सिलेबस को कंप्लीटली रिवीजन करना है। तो फर्स्ट क्या करोगे, परीक्षा वाणी के सुबह में, जो सुबह आप पढ़ोगे ना, मैंने बोला ना एक दिन में चार टाइम पढ़ना है, चार टाइम दो दो घंटे पढ़ना है। सुबह आप परीक्षा वाणी पढ़ोगे, परीक्षा वाणी का जैसे मैंने क्या बोला, फर्स्ट पार्ट पढ़ना है। कौन सा पार्ट, ऑब्जेक्टिव वाला। ऑब्जेक्टिव में बाय the way छप्पन पेज है, तो आप सात दिनों में क्या करोगे, आठ आठ पेज पढ़ोगे। बस पढ़ना है, उन पर नजर मारनी है, याद नहीं करना है, रटना नहीं है। सेकंड में बात करता हूँ दिन में। दिन में आप बी एस नेगी की सिंगल लाइनर पढ़ोगे। बी एस नेगी की सिंगल लाइनर में क्या है, आपको पता है दो तीन पार्ट है। एक हिस्ट्री के पार्ट है, दूसरा कौन सा पार्ट है, जिला दर्शन, और थर्ड कौन सा है, सिंगल लाइनर फैक्ट। तो आप क्या करोगे, जैसे जिला दर्शन है ना, तो सात दिन बचे हुए हैं, तेरह जिले हैं, तो प्रत्येक दिन दो दो जिले पढ़ना। एक दिन एक ही जिला पढ़ लेना, बाकी प्रत्येक दिन दो दो जिला पढ़ना, सात दूनी चौदह, तेरह जिला पढ़ लेना। याद नहीं करना है, मैं कह रहा हूं सिर्फ लाइन, एक एक लाइन में नजर मारना है। तो सात दिनों में बी एस नेगी को कंप्लीट करने के लिए क्या कह रहा हूं, बस आपको सात दिनों में एक दिन में दो जिला पढ़ना है, पढ़ना है, याद मत करना, ओनली नजर मारनी है। थर्ड में बात करता हूं लूसेंट की। आपको पता है कि लूसेंट में तीन चार पार्ट है, हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है, पॉलिटी है, इकोनॉमी है, कंप्यूटर साइंस है, साइंस है, सिंगल लाइनर फैक्ट है, इतने सारे लूसेंट में। तो लूसेंट से आपको सिर्फ क्या पढ़ना है, सिंगल लाइनर फैक्ट। भाई मत पढ़ना अब हिस्ट्री, मत पढ़ना ज्योग्राफी, मत पढ़ना पॉलिटी और मत पढ़ना इकोनॉमी। बस अब लूसेंट से आपको क्या करना है, सिंगल लाइनर तथ्य, जो उस पर एक लाइनर में तथ्य दे रखे हैं उनको याद करना है, याद भी नहीं करना, सिर्फ पढ़ना है। और पढ़ना कैसे है, बाय the अगर उस पर सिंगल लाइनर तथ्य के बीस पेज है तो सात दिन है तो सात या इक्कीस, प्रत्येक दिन तीन तीन पेज पढ़ना, सिर्फ नजर मारनी है। रही बात हिंदी की, तो दोस्तों अब हिंदी में वो टाइम आ गया कि जब अब आपको पर्यायवाची, विलोम शब्द ये याद करने की जरूरत नहीं है। अगर आपने आज तक याद कर रखे हैं तो अच्छी बात है, अगर उनमें से कोई आ गया तो और भी अच्छी बात है, अगर नहीं भी आया तो कोई दिक्कत नहीं। बस अब आपको क्या करना है, लिमिटेड चौदह पंद्रह टॉपिक अपने पास रखो, जैसे समास, वैसे समास तो शायद आएगा नहीं, जैसे अलंकार, सर्वनाम, संज्ञा, विशेषण, क्रिया विशेषण, क्रिया, जो जो है वो, उन सबको क्या करो, जैसे पंद्रह टॉपिक है तो सात दिन में प्रत्येक दिन क्या करो, हिंदी में दो दो टॉपिक पढ़ने की कोशिश करो। बात समझ में आई? तो इस हिसाब से दोस्तों आप अपने सिलेबस को कंप्लीटली कवर कर सकते हो, रिवीजन कर सकते हो। भाइयों एक लाइन बोल रहा हूं, रीड लेस रिवीजन मोर, आपको सिलेक्शन दिला देगा। कम पढ़ना बट रिवीजन करो। सात दिन बचा हुआ है, वो पीक पॉइंट आ गया है, वो पीक टाइम आ गया है। अब आपको अपने होल सिलेबस को रिवाइज करना है और रिवाइज करने का तरीका मैंने आपके सामने रख दिया है।
भाइयों, इन चीज़ों को कहते हैं सीक्रेट, और मैं आपके सामने अपने सारे सीक्रेट खोल रहा हूँ कि मैंने एसएससी जीडी के टाइम कैसे कैसे रिवीजन किया था। ठीक सारा मैंने आपके लिए उत्तराखंड पुलिस कांस्टेबल के एग्जाम के लिए बता दिया है। दोस्तों मैंने क्या बताया, फटाफट से एक मिनट में रिवीजन कर रहा हूँ। फर्स्ट क्या करोगे आप, अब इन सात दिनों में चार टाइम पढ़ोगे, एक दिन में चार टाइम। चार टाइम भी क्या पढ़ोगे, दो दो घंटे पढ़ोगे। सुबह पढ़ोगे परीक्षा वाणी, दिन में पढ़ोगे सिंगल लाइनर बी एस नेगी, शाम को पढ़ोगे हिंदी और रात को पढ़ोगे लूसेंट। इसको भी कैसे कैसे पढ़ना है, तो दो दो घंटे पढ़ना है। दो दो घंटे में क्या क्या पढ़ोगे, जितने इनमें पेज हैं उन पेज को प्रत्येक दिन में बांट लो। किसी में अगर चालीस पेज है तो सात छक्का बयालीस, प्रत्येक दिन छह छह पेज पढ़ना है। याद मत करना, सिर्फ पढ़ो, उन पे एक एक नजर मारो। भाइयों मैं गारंटी दे रहा हूं, यदि आपने इन चीजों को फॉलो कर लेना तो आपका सिलेक्शन कोई नहीं रोक सकता है। और साथ में आपको एक चीज बता रहा हूँ, वाइज हो, एक लड़का हो और आपका 90 प्लस फिजिकल है, तो दोस्तों ज्यादा नंबर लाने की जरूरत नहीं है। अगर आपने साठ पैंसठ पैंसठ नंबर भी ला दिए ना तो आपको पुलिस बनने से कोई नहीं रोक सकता। लड़कियों को मैं बात नहीं करूंगा क्योंकि लड़कियों की वैकेंसी बहुत कम है और फिजिकल भी लड़कियों का नाइन्टी फाइव हंड्रेड सभी का बन रखा है, तो लड़कियों की कट ऑफ हो सकती है हाई जाए, बट लड़कों की कट ऑफ डाउन रहने वाली है, because लड़कों का फिजिकल मैक्सिमम ज़्यादा 90 या 85 प्लस ही है और साथ साथ में वैकेंसी लड़कों की ठीक ठाक है। लड़कियों की वैकेंसी बहुत कम है, दो ढाई सौ कुल वैकेंसी है और ऊपर से लड़कियों का फिजिकल बहुत अच्छा बन रखा है, तो हो सकता है कट ऑफ हाई चली जाए, बट जो उत्तराखंड में इस बार लड़के हैं ना वो पुलिस कांस्टेबल आराम से बन सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आया होगा। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।